नमस्कार दोस्तों, Home Making with Apeksha channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की मिठाई जो हम रेसिपी लेके आए हैं बहुत ही टेस्टी है, यूनिक है और बहुत हेल्दी भी है। इस मिठाई को हमने तिल से और दूध से बनाया है, बहुत टेस्टी लगती है दोस्तों। इस मिठाई को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं और खाने में भी ये एकदम लाजवाब है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि आप जो स्क्रीन पे आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा है प्लीज़ उसको प्रेस करें और उसे ग्रे कलर का कर दें, और जो साथ में बेल आइकन नज़र आ रहा है उसे भी आप प्रेस करें, उसे ऑल पे प्रेस करना है ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। मिठाई बनाने के लिए दोस्तों मैंने हाफ़ के जी यहाँ पे लिए हैं तिल, वाइट वाले तिल हैं और इनको मैंने चेक कर लिया है, ये एकदम साफ़ हैं। और यहाँ लिया है मैंने मीठा, मीठा मैंने 400 ग्राम लिया है, खांड है ये। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके साथ इसमें दूध से मावा भी बना रही हूँ, तो मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है, इसलिए मैंने मीठा इतना 400 ग्राम लिया है, नहीं तो आप इसको 250 ग्राम भी ले सकते हैं। और और कम करना चाहे तो आपकी इच्छा है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैंने रखी है कढ़ाई गैस पे, हमें कोई घी वगैरह इसमें नहीं डालना है और तिल को हम इसमें डाल देंगे और तिलों को हम ड्राई रोस्ट करेंगे। धीरे धीरे हमें बिल्कुल ही लो टू मीडियम फ्लेम रखना है और उसी पे हमें धीरे धीरे इनको रोस्ट करना है। दोस्तों बिल्कुल नीचे लगने नहीं चाहिए, आपको फ्लेम को कम रखना है। अगर आप इसको तेज़ फ्लेम पे करेंगे या फिर ज़्यादा पका देंगे तो इसका टेस्ट भी कड़वा हो जाता है तिल का और टेस्टी भी नहीं रहते। तो इस बात का आप ध्यान रखें। पहला टिप्स हमारा यही है कि आपको इसको लो फ्लेम पे ही रोस्ट करना है। जब तक हमारे तिल को रोस्ट हो रोस्ट हो रहे हैं, मैं दूध को रख रही हूँ गैस पे, तब तक हमारा दूध भी गर्म हो जाएगा। और ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं तिल हमारे रोस्ट हो गए हैं, इनका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है, बिल्कुल वाइट थे पहले, और आपको खुशबू से भी पता चल जाएगा कि ये रोस्ट हो गए हैं। चार से पाँच मिनट ही लगते हैं आपको इनको रोस्ट करने में। आप देख सकते हैं गैस को अब हम ऑफ़ कर देंगे और तिल को हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के लिए आप इनको दूसरे बर्तन में निकाल लें, नहीं तो इसी बर्तन में आप चलाते रहें। ऐसे ही आपको नहीं छोड़ना है, नहीं तो नीचे वाले तिल जो हैं वो जल जाएंगे। और दूसरी साइड जो हमने दूध रखा है उसको भी हम लगातार चलाते रहेंगे और जब तक ये थिक नहीं हो जाता इसको हमें चलाते रहना है। अब हमारे तिल भी ठंडे हो गए हैं और तिलों को हम मिक्सी में हल्का सा पीस लेंगे। ये देखिए, हल्के हल्का पीसने का मतलब ये है कि हम दो से तीन सेकंड ही मिक्सी को चलाएंगे और उसके बाद बंद कर देंगे। फिर से दो से तीन सेकंड ही आपको चलानी है, लगातार आपको बिल्कुल नहीं चलानी दोस्तों। दूसरी टिप्स यही है कि आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको बिल्कुल लगातार मिक्सी को नहीं चलाना है, धीरे धीरे आपको पीसना है और आपको दरदरा पीसना है, एकदम पेस्ट आपको नहीं बनाना है। फिर क्या होगा, आपका तेल छोड़ देंगे तिल और जो आपको खाने में भी टेस्टी नहीं लगेंगे। तो आपको धीरे धीरे इनको पीस लेना है।
ऐसी कोई भी ऑयली चीज़ जो आप पीसते हैं तो हमेशा ऐसे ही पीसना है, एक बार चलाएँगे फिर बंद कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, पाँच से छः सेकंड में हमारे तिल पीस के तैयार हो गए हैं। हम इनको किसी बर्तन में निकाल लेंगे और दूसरी बार भी हम इसी तरीके से पीस लेंगे। और दूध हमारा गाढ़ा हो गया है। अब आप देख सकते हैं बिल्कुल हमें इसको थिक नहीं करना है, ऐसे ही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए जैसी आपको दिख रही है। और इसमें हम ऐड करेंगे मीठा। मीठे में आप गुड़ चीनी जो भी आपके पास है या जो आपको पसंद है आप डाल सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों, मीठा ऐड करने के बाद हम गैस ऑफ़ कर देंगे और हल्का सा इसको ठंडा होने देंगे। गरम गरम में आपको नहीं डालने हैं तिल, नहीं तो फिर ये बिल्कुल ही पतला सा पेस्ट रहेगा, तो आपको ठंडा होने देना है थोड़ा सा और हल्के गुनगुने में ही आपको मिक्स करने हैं। ये देखिए हम हल्के गुनगुने मावे में तिलों को मिक्स कर देंगे। और दूसरी तरफ हमें कोई बर्तन, प्लेट, थाली जो भी है आपके पास उसको ग्रीस कर लें। मैं यहाँ दो टाइप से आपको पीस कट करके दिखा रही हूँ, तो मैं एक प्लेट ले रही हूँ और दूसरा मैं ले रही हूँ यहाँ पे एक पॉलीथीन। इसको भी हम घी से या तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसके ऊपर हम अपना मिश्रण जो हमने तैयार किया है उसको हम निकाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, इस तरह आप इसको फैला लें और इसको आप रोल कर लें। और रोल करने के लिए आपको बिल्कुल इसको ठंडा होने के लिए फिर इसको छोड़ देना है। ये देखिए इस तरह से आप इसको आप इस तरह से फोल्ड कर लें इसको पेपर को और ये रोल बन जाएगा आपका। इसके लिए आप फॉइल पेपर भी ले सकते हैं, पॉलीथीन भी ले सकते हैं, नहीं तो आप किसी प्लेट में भी निकाल सकते हैं। और ये देख सकते हैं आप बचे हुए मिश्रण को मैंने इसमें निकाल दिया है प्लेट में। और जो आप जो भी अगर आप लड्डू बनाना चाहें तो आप लड्डू भी बना। और ये देखिए दोस्तों, हमारा जो मिश्रण है ठंडा हो गया है। अब हम इसको कट करेंगे। आप देख सकते हैं ठंडा होने के बाद दोस्तों, क्योंकि टेम्परेचर लो है, अपने आप ही ये टाइट भी हो जाता है और एकदम शेप में आ जाएगा। अब मैं इनको कट करके दिखा रही हूँ। आप दोस्तों जैसी भी शेप चाहें, Barfi चाहें, पेड़ा चाहें, लड्डू चाहें, वैसी शेप इनको दे सकते हैं। आप टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी है ये। टेस्ट में भी, देखने में भी, हर तरीके से बहुत अच्छी मिठाई है। और इस सकरात आप इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें। एक बार खाएँगे तो इसको बार बार आप ट्राई करेंगे। बच्चों को भी ये बहुत पसंद आती है, हेल्दी है एकदम, कोई इसमें आपने तेल ऑयल कुछ नहीं डाला है, घी वगैरह, और बहुत ही लाजवाब मिठाई बनती है दोस्तों, सबको पसंद आती है। और ये बचे हुए जो हमने प्लेट में निकाला था उसको भी मैं कट कर लूँगी। ये देखिए दोस्तों, हमारी मिठाई तैयार है, बहुत टेस्टी मिठाई है और इजीली बन जाती है। ज़्यादा सामान भी लाने की हमें ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा एफर्ट्स कुछ नहीं करना है। और सच मानिए दोस्तों, बहुत ही टेस्ट में बहुत ही अच्छी मिठाई ये आपकी बन के तैयार होती है। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you दोस्तों।